स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से मेरे YouTube channel में। तो आज मैं आप सबको अपने गोरखपुर शहर का पहला रोबोटिक हॉस्पिटल पर आज मैं आप सबको अपडेट देने जा रहा हूं। और हाँ दोस्तों, वीडियो में आगे जाने से पहले अगर आप मेरे YouTube channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि आपको ऐसे ही गोरखपुर के डेवलपमेंट पर वीडियो देखने को मिलती रहे। तो दोस्तों मैं आप सबको बता दूं कि अपने गोरखपुर में अब जो है कि रोबोट के द्वारा जो है कि सर्जरियाँ की जाएंगी। और बता दूं कि कानपुर की कंपनी है रेजेंसी हॉस्पिटल्स, तो वो कंपनी जो है अब गोरखपुर में 250 करोड़ रुपए की लागत से रेजेंसी हॉस्पिटल का निर्माण कार्य जो है कि करा रही है। बिल्डिंग भी ऑलमोस्ट 90% कंप्लीट हो चुकी है और अगले 3 से 4 महीने के अंदर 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 जो है कि हॉस्पिटल को भी खोल दिया जाएगा। और इस हॉस्पिटल का निर्माण कार्य जो है अपने बीआरडी मेडिकल कॉलेज से अप्रोक्स 1 से 1.5 किलोमीटर और आगे की तरफ जो है कि बनाया जा रहा है। तो आज मैं आपको इस हॉस्पिटल का कंस्ट्रक्शन साइट भी आज मैं आप सबको पूरा पूरा दिखाने वाला हूँ। और फाइनली दोस्तों हम ट्रेवल करते हुए इसी मेडिकल रोड में चरगावा चौराहे के पास दोस्तों हम पहुंच चुके हैं। और आपको बता दूं कि अपने गोरखपुर शहर की जो है कि पहली स्मार्ट सड़क भी जो है कि इसी चरगावा चौराहे से लेकर करीमनगर चौराहे के बीच में जो है कि बनाई जा रही है, जिसको लेकर मैं पहले भी वीडियो के माध्यम से आप सबको अपडेट दे चुका हूं। और जैसे ही उस रोड का काम जो है कि स्टार्ट हो जाएगा मैं आपको पुनः वीडियो के माध्यम से शेयर करने वाला हूं। और दोस्तों यही है शहर का चरगावा और यहाँ से हम आगे बीआरडी मेडिकल कॉलेज की तरफ हम बढ़ते हुए जा रहे हैं। और दोस्तों आप ये देख पा रहे होंगे सड़क जो है कि काफ़ी सुंदर सुंदर चौड़ी चौड़ी सड़कें हैं और काफ़ी अच्छा ब्यूटिफिकेशन भी किया गया है। जो भी सड़क का जो डिवाइडर है, डिवाइडर के बीच में जो कि खजूर के पेड़ लगाए गए हैं। लेकिन दोस्तों गवर्नमेंट को ऐसा करना चाहिए कि खजूर के पेड़ की जगह पे ऐसे पेड़ लगाए जिससे कि छाया भी मिल सके, क्योंकि दोस्तों धूप इतनी ज़्यादा तेज़ है कि फिर इस खजूर के पेड़ से कुछ भी फ़ायदा तो जो है कि दोस्तों मिल नहीं रहा है। हाँ, सिर्फ यह है कि शहर की शोभा ज़रूर बढ़ा रही है, लेकिन जो है कि आम लोगों को जो है कि बहुत फ़ायदा नहीं मिल रहा है। गवर्नमेंट को जो है कि डिवाइडर के बीच में छायादार वृक्ष लगाने से जो है कि काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होता है। और फाइनल दोस्तों हम ट्रेवल करते हुए सिटी हॉस्पिटल के पास हम आ चुके हैं। और आपको बता दूं कि इस एरिया में काफ़ी सारे हॉस्पिटल्स जो है कि काफ़ी बड़े बड़े हॉस्पिटल्स भी जो है कि खुल चुके हैं। और ये विशाल मेगा मार्ट भी जो है कि इस रोड में खुला हुआ है। और इसी रोड में जो है कि ग्रीन लैंड हॉस्पिटल्स की तरफ से लगभग 10 फ्लोर का भी एक हॉस्पिटल का निर्माण कार्य कराया गया है। बट फैसिलिटी के बारे में तो मुझे कुछ खास पता नहीं है कि वो कैसा हॉस्पिटल है, लेकिन बिल्डिंग तो गाइस काफ़ी बड़ी बड़ी जो है कि हॉस्पिटल्स की बन रही हैं। और दोस्तों अपना गोरखपुर भी जो है मेडिकल सेक्टर में काफ़ी तेज़ी के साथ डेवलप कर रहा है। और दोस्तों इस एरियाज़ में जो है कि आपको गगनचुंबी इमारतें भी आपको देखने को मिल जाती हैं। और इस एरिया में दोस्तों आने के बाद मतलब कि मेट्रो सिटी जैसा जो है कि फील जो है कि आता है, क्योंकि इस रोड में जो है कि बड़ी बड़ी हाई राइज बिल्डिंग्स भी हैं, चौड़ी चौड़ी 4 लेन 6 लेन सड़कें भी हैं। और कोई भी प्रॉब्लम नहीं है इस एरिया में, मतलब जो भी डेवलपमेंट हो रहे हैं काफ़ी तेज़ी के साथ हो रहे हैं। और फाइनली गाइस हम ट्रेवल करते हुए हम आ चुके हैं बीआरडी मेडिकल कॉलेज। और ये है अपना बीआरडी मेडिकल कॉलेज और ये रहा इसका गेट, यहीं से एंट्री है बीआरडी मेडिकल कॉलेज की। और ऐसे तो अपना बीआरडी मेडिकल कॉलेज भी जो है कि फैसिलिटी जो है कि हर साल जो है कि बढ़ती जा रही है। और इसी साल के अगस्त महीने से जो है कि अपने इसी बीआरडी मेडिकल कॉलेज में जो है कि किडनी ट्रांसप्लांट की भी सुविधा जो है कि अब उपलब्ध होने जा रही है। अभी प्रेजेंट टाइम में लखनऊ और वाराणसी जैसे शहरों में ही किडनी ट्रांसप्लांट की सुविधा अवेलेबल है, लेकिन अब यूपी गवर्नमेंट जो है गोरखपुर, प्रयागराज और मेरठ मेडिकल कॉलेज में जो है कि ये सुविधा जो है कि स्टार्ट करने जा रही है। और ये जो आप देख रहे हो दोस्तों, तो ये है अपने बीआरडी मेडिकल कॉलेज का सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक। और दोस्तों बनो जो बीआरडी मेडिकल कॉलेज है, बीआरडी मेडिकल कॉलेज भी अब एम्स जैसी सुविधाएँ प्रदान करने की पूरी कोशिशें भी कर रहा है। और फाइनल दोस्तों हम आगे बढ़ते हुए हम बढ़ते हुए जा रहे हैं रेजेंसी हॉस्पिटल्स की तरफ। आज मैं आपको पूरा पूरा कंस्ट्रक्शन साइट में आप सबको दिखाने वाला हूँ। और इसी मेडिकल रोड से एक रास्ता जो है कि सैनिक स्कूल को भी चला जाता है। मैं बहुत जल्द आपको सैनिक स्कूल का भी फुल ग्राउंड रिपोर्ट के साथ मैं आप सबको वीडियो दिखाने वाला हूँ, क्योंकि दोस्तों सैनिक स्कूल जो है कि काफ़ी बड़े क्षेत्रफल में जो है कि फैला हुआ है और उसका निर्माण कार्य ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। और दोस्तों मैं बता दूं कि जो सैनिक स्कूल है गाइज एकदम वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी के साथ जो है कि उसको बनाया गया है। और दोस्तों यहीं से ही बिल्डिंग जो है कि दिखने लगी है रेजेंसी हॉस्पिटल्स का। और ऐसे तो दोस्तों रेजेंसी हॉस्पिटल्स के अलावा भी देश के और भी बड़े ब्रांड के जो हॉस्पिटल हैं अब गोरखपुर में जो है कि ज़मीन ले चुके हैं। मैं वीडियो के आखिरी में आपको मैं उस पर भी अपडेट देने वाला हूं। और फाइनल दोस्तों हम आ चुके हैं रेजेंसी हॉस्पिटल के कंस्ट्रक्शन साइट पर। और आप ये देख पा रहे हो, ये जो राइट साइड वाली जो बिल्डिंग जो आप देख पा रहे हो यही है अपना रेजेंसी हॉस्पिटल। और ये गोरखपुर का पहला रोबोटिक हॉस्पिटल भी होने वाला है। इसमें जो है कि जो भी बड़े ऑपरेशंस होंगे वो भी जो है कि रोबोट्स के द्वारा भी किया जाएगा। और ये हॉस्पिटल जो है दोस्तों एकदम एडवांस टेक्नोलॉजी का जो है कि हॉस्पिटल है रेजेंसी हेल्थ। और आपको बता दूं कि इसके पहले भी रेजेंसी हॉस्पिटल ऑलरेडी कानपुर में इसका हॉस्पिटल है, कानपुर के अलावा लखनऊ में भी इसका हॉस्पिटल है और अब ये अपना हॉस्पिटल जो है कि गोरखपुर में भी खोल रही है। गोरखपुर के अलावा यह हॉस्पिटल जो है कि वाराणसी में भी अपना हॉस्पिटल खोलने वाली है। और गाइज हम आपको एकदम इस हॉस्पिटल के सामने से मैं आपको व्यू दिखाने वाला हूँ। और इसी रेजेंसी हॉस्पिटल के सामने जो है कि एक अपार्टमेंट भी जो है कि बन रहा है। और फाइनली ये रहा सामने से मैं आपको हॉस्पिटल को मैं दिखा पा रहा हूँ। फ्रंट व्यू से जो है कि ग्यारह फ्लोर का हॉस्पिटल जो है कि बना हुआ है, काफ़ी बड़ा हॉस्पिटल है ये। और ऐसे तो प्रेजेंट टाइम में गोरखपुर का सबसे बड़ा प्राइवेट हॉस्पिटल जो है कि यही होने वाला है, जबकि इसके अलावा यशोदा ग्रुप कंपनी जो कि देश की बड़ी कंपनी है, हॉस्पिटल्स ब्रांड है, तो यशोदा हॉस्पिटल्स भी अपने गोरखपुर में 200 करोड़ रुपए की लागत से शहर के खोराबार मेडिसिटी में वो अपना हॉस्पिटल जो है कि खोलने जा रही है। इसके लिए वो ज़मीन भी ले चुकी है और उम्मीद है कि जरिए कि अगले महीने डेढ़ महीने के अंदर जो है कि यशोदा ग्रुप भी अपना कंस्ट्रक्शन का काम जो है कि स्टार्ट करा देगी।
और गाइस फ़िलहाल तो यही हॉस्पिटल, जो regency hospital है अपने गोरखपुर मंडल का पहला रोबोटिक सर्जरी वाला हॉस्पिटल जो है कि ये होने जा रहा है। और ये काफ़ी अच्छी बात है अपने गोरखपुर के लिए कि अपना गोरखपुर जो है कि मेडिकल सेक्टर में काफ़ी तेज़ी के साथ डेवलप कर रहा है। और दोस्तों आपको बता दूं कि यशोदा ग्रुप भी अब गोरखपुर के खोराबार में मेडिसिटी में अपना 200 करोड़ का इन्वेस्टमेंट कर रही है। तो वहीं मेदांता ग्रुप का जो है कि वहाँ पर भी वो हॉस्पिटल बनने वाला है। और मेदांता ग्रुप ऑलरेडी जो है कि गोरखपुर के मेडिसिटी में ज़मीन देख चुकी है और जीडीए यानी गोरखपुर डेवलपमेंट अथॉरिटी यही कोशिश करने में लगा हुआ है कि मेदांता हॉस्पिटल भी जो है कि गोरखपुर के खोराबार मेडिसिटी में अपना हॉस्पिटल खोले। जबकि मेदांता ग्रुप ने ऑलरेडी ये बोल चुका है कि हम गोरखपुर में बहुत जल्द हॉस्पिटल खोलेंगे और गोरखपुर में मेदांता जो है कि एक हज़ार बेड वाला जो है कि हॉस्पिटल जो है कि खोलने वाला है। और मेदांता ग्रुप ने ये भी बोला है कि गोरखपुर में अगर हम हॉस्पिटल खोलेंगे तो वो कोई नॉर्मल हॉस्पिटल नहीं होगा, वो वर्ल्ड लेवल का हॉस्पिटल जो है कि गोरखपुर में खोलने वाले हैं। और मेदांता हॉस्पिटल को लेकर जैसे हमें आगे अपडेट मिलेगी मैं आप सबको पुनः वीडियो के माध्यम से शेयर करूंगा। यानी दोस्तों कि अब अपने गोरखपुर में देश के बड़े नामी गिरामी हॉस्पिटल्स ब्रांड जो है कि अब एंट्री करने लगे हैं, तो ये अपने गोरखपुर वासियों के लिए काफ़ी गर्व की बात होगी। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो, तो मिलते हैं दोस्तों हम फिर किसी नए वीडियो में फिर किसी नए से अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।